विद्यार्थियों, पिछले वीडियो में हमने बीए पार्ट थर्ड के जो विद्यार्थी थे उनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का इतिहास, उसके अंतर्गत जो प्रमुख विचारक हैं कार्ल मार्क्स, उनके द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का जो सिद्धांत है उसके संबंध में डिस्कस किया था। उसी क्रम में आज के हमारे इस वीडियो में हम कार्ल मार्क्स का जो इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या या आर्थिक व्याख्या संबंधी जो सिद्धांत है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंतर्गत इतिहास की कितनी अवस्थाएँ हैं, ये इतिहास की आर्थिक व्याख्या संबंधी सिद्धांत क्या है, इन सब के बारे में आज के हमारे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, कार्ल मार्क्स ने ये बताने का प्रयास किया है कि मानव इतिहास के गंभीर अध्ययन के बाद मानव समाज के विकास के नियम बताए हैं। मार्क्स की इतिहास की व्याख्या संबंधी इन विचारों को मार्क्स का इतिहास दर्शन है वो कहा जाता है। उन्होंने अपने इतिहास दर्शन में भौतिकवादी या आर्थिक दृष्टिकोण है उसको अपनाया है, इसलिए इनके इतिहास संबंधी विवरण को इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या या इतिहास की आर्थिक व्याख्या कहा जाता है। उनका मत है कि अतीत में मनुष्य की जो सामाजिक अवस्थाओं का जो निर्धारण है वो आर्थिक तत्व द्वारा किया गया है और भविष्य की जो सामाजिक अवस्थाएँ हैं वो भी आर्थिक तत्व द्वारा निर्धारित होगी। ये कार्ल मार्क्स ने इसके अंतर्गत बतलाने का प्रयास किया है। इसीलिए मार्क्स के इतिहास संबंधी जो विवरण है उसको के नियतिवाद की संज्ञा भी दी गई है। तो इसके अंतर्गत कार्ल मार्क्स ने ये बतलाने का प्रयास किया है कि इतिहास की जो प्रत्येक अवस्था है उसका निर्धारण में आर्थिक जो तत्व है उसका एक बड़ा योगदान होता है। अपने विचार क्रम को स्पष्ट करते हुए कार्ल मार्क्स कहते हैं कि उत्पत्ति के सिद्धांत का निरंतर विकास होता रहता है, वे गतिमान और परिवर्तनशील होते हैं। उनकी परिवर्तनशीलता का ही ये परिणाम होता है कि हमारे जीवन यापन के ढंग में परिवर्तन होता रहता है। मार्क्स ने अपनी इस आर्थिक व्याख्या के आधार पर अब तक की और भावी जो मानवीय इतिहास की जो अवस्थाएँ हैं उनको छह भागों में बांटा है। इनमें से जो पहली चार जो अवस्थाएँ हैं उनसे समाज है वो गुजर चुका है और शेष जो दो अवस्थाएँ हैं वो आनी अभी बाकी हैं। मानव इतिहास की जो छह अवस्थाएँ हैं, उनको हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। देखिए, ये जो छह अवस्थाएँ हैं, उसमें जो पहली अवस्था कार्ल मार्क्स ने बतलाई है, वो आदिम साम्यवादी अवस्था बतलाई है। इसमें उन्होंने बतलाया है कि सामाजिक विकास की इस पहली अवस्था में उत्पादन के जो तरीके थे, वो बहुत सरल थे। पत्थर के औज़ार थे, धनुष बाण उत्पादन के मुख्य साधन थे। शिकार करना, मछली मारना, वनों में कंदमूल एकत्रित करना उनका प्रमुख व्यवसाय था। भोजन प्राप्त करने और जंगली जानवरों से अपनी रक्षा करने के लिए सामूहिक शक्ति की आवश्यकता थी, इसलिए मनुष्य झुंड बनाकर एक साथ रहते थे। इस अवस्था में उत्पादन के साधन समस्त समाज की सामूहिक संपत्ति हुआ करते थे। इस अवस्था में न किसी प्रकार की कोई निजी संपत्ति थी, न विवाह प्रथा थी, न परिवार थे, सब एक समान थे, कोई किसी का शोषण करने की स्थिति में नहीं था। इसलिए कार्ल मार्क्स ने इसे साम्यवादी अवस्था का नाम दिया है। तो ये जो आदिम साम्यवादी अवस्था थी, इसमें कहने का अर्थ ये है कि एक जगह पर मनुष्य एकत्रित रहते थे अपनी सुरक्षा के लिए, आग जलाकर एक जगह पे कृषि करके कंदमूल एकत्रित करके। तो ये जो इनके जो कार्य थे, इसीलिए इसमें किसी प्रकार की कोई तेरे मेरे की भावना नहीं थी, कोई किसी का शोषण नहीं करता था, इसलिए कार्ल मार्क्स ने इसको आदिम साम्यवादी अवस्था का नाम दिया है। इसके बाद की जो अवस्था है उसको कार्ल मार्क्स ने दास अवस्था कहा है और कहा है कि धीरे धीरे भौतिक जो परिस्थिति हैं उनमें बदलाव हुआ, परिवर्तन हुआ। अब व्यक्ति खेती और पशुपालन करने लग गए, दस्तकारियों का उदय हुआ, इससे समाज में जो निजी संपत्ति के विचार का उदय हुआ और श्रम विभाजन भी उठ खड़ा हुआ। जिन व्यक्तियों के द्वारा उत्पादन के साधनों यानी भूमि पर अधिकार कर लिया गया, वे दूसरे व्यक्तियों को अपना दास बनाकर उनसे बलपूर्वक काम कराने लगे। इस प्रकार आदिम समाज की जो स्वतंत्रता और समानता है वो एक प्रकार से समाप्त हो गई। समाज स्वामी और दास दो रूपों में विभक्त हो गया, शोषण प्रारंभ हो गया। आर्थिक क्षेत्र में इस अवस्था के अनुरूप ही राजनीतिक संगठन स्थापित हुए और दर्शन और साहित्य की एक प्रकार से रचना हुई। तो दूसरी जो अवस्था है उसमें कार्ल मार्क्स ने दास अवस्था का वर्णन किया है और कहा है कि इसमें लोग एक जगह पर एकत्रित होकर पशुपालन प्रारंभ करने लग गए, खेती करना प्रारंभ करने लग गए। तो कुछ लोगों ने दूसरे लोगों को अपने अधीन करके उनसे ज़बरदस्ती काम करवाना प्रारंभ किया। तो समाज है वो एक प्रकार से दो भागों में बंट गया, स्वामी और सेवक, यानी मालिक और दास। तो इस अवस्था को कार्ल मार्क्स ने दास अवस्था की संज्ञा दी है।
तीसरी जो अवस्था आती है वो आती है सामंतवादी अवस्था। अब उत्पादन के साधनों में और उन्नति हुई, लोहे के हल और करघे आदि का चलन हुआ, कृषि, बागवानी, कपड़े बनाने के उद्योगों का विकास हुआ। उत्पादन के साधनों के सफल प्रयोग के लिए यह आवश्यक था कि श्रमिक अपना कार्य रुचि और योग्यता के साथ करें। अब दास प्रथा के स्थान पर एक नवीन प्रकार के उत्पादन संबंध कायम हुए, जो सामंती व्यवस्था के नाम से जाने जाते हैं। इस सामंती व्यवस्था के अंतर्गत सामंत समस्त भूमि आदि उत्पादन साधनों के स्वामी होते थे, किंतु भूमि पर खेती और दस्तकारियों का कार्य किसान और श्रमिक करते थे। किसानों पर सामंतों का नियंत्रण दास प्रथा की तुलना में बहुत कम होता था, किंतु इस अवस्था में भी शोषण इतना ही भयंकर था जितना कि दास अवस्था में था। इस अवस्था में शोषकों और शोषितों का संघर्ष है वो निरंतर चलता रहा। तो ये जो तीसरी अवस्था है इसको कार्ल मार्क्स ने सामंती अवस्था का नाम दिया है। चौथी जो अवस्था है वो है पूंजीवादी अवस्था, यानी अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में औद्योगिक क्रांति हुई, जिसने उत्पादन के साधनों में परिवर्तन किया। इस अवस्था में पूंजीपति उत्पादन के साधनों के स्वामी बन गए, लेकिन वस्तुओं के उत्पादन का कार्य अब भी श्रमिकों के द्वारा किया जाता था। वस्तुओं का उत्पादन बहुत बड़े पैमाने पर किया जाता है। श्रमिक इस अर्थ में तो स्वतंत्र होते हैं कि पूंजीपति उन्हें बेच और खरीद नहीं सकते, किंतु श्रमिकों के पास उत्पादन न होने के कारण उनकी जो वास्तविक स्थिति है वो दासों से अच्छी नहीं होती और वे पूंजीपतियों के भयंकर शोषण के शिकार हो जाते हैं। इस शोषण के परिणाम स्वरूप समाज है वो दो वर्गों में बंट जाता है, विभक्त हो जाता है, बुर्जुआ शोषक वर्ग और सर्वहारा शोषित वर्ग। इनके बीच संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और ये जो संघर्ष है वो आगे चलकर अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँच जाता है और पूंजीवाद है वो एक प्रकार से समाप्त हो जाता है। मार्क्स का ये कथन है कि पूंजीवादी युग के उत्पादन संबंधों के अनुरूप ही इस युग की राजनीतिक व्यवस्था, नैतिकता, कला, साहित्य और दर्शन होता है। तो ये जो चौथी अवस्था थी इसको कार्ल मार्क्स ने पूंजीवादी अवस्था का नाम दिया है। पांचवी और छठी अवस्था जो अभी आनी शेष है उसके अंतर्गत पांचवी जो अवस्था है वो है सर्व सर्वहारा वर्ग के अधिनायकवाद की अवस्था। कार्ल मार्क्स का मानना है कि पूंजीवादी जो अवस्था है उसमें द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के अनुसार प्रतिक्रिया होगी और परिणाम स्वरूप इतिहास के विकास की पांचवी अवस्था है वो सर्व सर्वहारा वर्ग के अधिनायकवाद की व्यवस्था अवस्था आएगी। इस युग में श्रमिक वर्ग उत्पादन के समस्त साधनों पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लेगा और पूंजीवाद का अंत कर देगा। श्रमिक वर्ग का एक प्रकार से अधिनायकवाद स्थापित हो जाएगा। पूर्व अवस्थाओं और इस अवस्था में अंतर केवल यह होगा कि दास अवस्था, सामंतवादी अवस्था, पूंजीवादी अवस्था में तो अल्पमत वर्ग यानी उत्पादन साधनों का स्वामी वर्ग बहुमत वाले श्रमिक वर्ग का शोषण करता है, लेकिन ये जो अवस्था है ये भिन्न है। इस अवस्था में बहुमत श्रमिक वर्ग के द्वारा पूंजीवादी वर्ग के अवशेष तत्वों के विरुद्ध राज्य शक्ति का प्रयोग करके उसे पूर्णतया समाप्त कर देगा। तो ये जो पांचवी अवस्था है इसको कार्ल मार्क्स ने सर्वहारा वर्ग के अधिनायकवाद की अवस्था कहा है। अंतिम जो छठी अवस्था है वो कार्ल मार्क्स ने साम्यवादी अवस्था बतलाई है। इसमें उन्होंने बताया है कि पूंजीवादी तत्वों के पूर्ण विनाश के पश्चात मानवीय इतिहास की अंतिम जो अवस्था है वो साम्यवादी अवस्था होगी और इसमें एक प्रकार से राज्य विहीन वर्ग विहीन समाज की अवस्था है वो स्थापित होगी। कार्ल मार्क्स द्वारा इस साम्यवादी अवस्था को विस्तार के साथ चित्रण न करके केवल दो लक्षण बताए हैं। पहला तो यह है कि यह समाज राज्य विहीन वर्ग विहीन समाज होगा, इसमें न किसी प्रकार का कोई वर्ग होगा न राज्य होगा। इसके अंतर्गत शोषक और शोषित इस प्रकार के दो वर्ग नहीं होंगे, केवल एक ही वर्ग होगा और वो होगा श्रमिकों का वर्ग। राज्य एक वर्गीय संस्था है, अतः वर्ग विहीन समाज में राज्य स्वतः विलुप्त हो जाएगा। और दूसरा उन्होंने ये बताया है कि समाज के अंदर वितरण का सिद्धांत इस प्रकार होगा कि प्रत्येक अपनी योग्यता के अनुसार काम करेगा और उसको आवश्यकता के अनुसार प्राप्ति होगी। तो ये जो छठी अवस्था है इसको कार्ल मार्क्स ने साम्यवादी अवस्था कहा है और इसमें दो चीज़ें उन्होंने स्पष्ट की हैं कि ये एक ऐसी अवस्था होगी जिसमें वर्ग नहीं होंगे, राज्य नहीं होगा। और दूसरा उन्होंने ये बताया है कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार काम करेगा और उसको आवश्यकता के अनुरूप आवश्यकता के अनुसार उसको प्राप्ति होगी। तो कुल मिलाकर इतिहास की आर्थिक व्याख्या का जो सिद्धांत है उसके कुछ निष्कर्ष हैं, इनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। देखिए, पहला तो ये है कि सामाजिक जीवन के परिवर्तन ईश्वर की इच्छा और महापुरुषों के विचारों और कार्यों के परिणाम नहीं होते, नहीं वे संयोगवश होते हैं, वे सामाजिक विकास के निश्चित नियम हैं। कहने का मतलब है कि जो सामाजिक परिवर्तन होता है वो ईश्वर की इच्छाओं और महापुरुषों के विचारों से नहीं होता, ये एक सामाजिक विकास का निश्चित नियम होता है, ये कार्ल मार्क्स ने बताया है। दूसरा ये है कि प्रत्येक युग की जो समस्त सामाजिक अवस्था है उस पर उसी वर्ग का आधिपत्य होता है जिसे उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व प्राप्त हो। तो इसमें कार्ल मार्क्स ने ये बताया है कि समाज की जो अवस्था होती है उसमें उसी वर्ग का आधिपत्य होता है समाज में जिसका कि उस समय के जो उत्पादन के साधन हैं उनके ऊपर उनका स्वामित्व होता है। समस्त सामाजिक व्यवस्था उत्पादन स्थिति और उत्पादन के साधनों पर निर्भर करती है। उत्पादन स्थिति में परिवर्तन हो जाने पर विद्यमान राज्य शोषक वर्ग की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाते और इसलिए राज्य की प्रकृति में ही परिवर्तन हो जाता है।
चौथा निष्कर्ष ये है कि वर्ग संघर्ष मानवीय इतिहास की कुंजी है और दास युग से लेकर श्रमिक वर्ग के अधिनायकत्व तक वर्ग संघर्ष ने सामाजिक व्यवस्थाओं को परिवर्तित करने का कार्य किया है, लेकिन साम्यवादी युग में वर्ग भिन्न समाज की स्थापना से वर्ग संघर्ष की यह प्रक्रिया समाप्त हो जाती है। मार्क्स अपनी इतिहास की आर्थिक अवस्था के आधार पर पूंजीवाद के अंत और साम्यवाद के आगमन की जो संभावना है वो व्यक्त करता है। अब ये इतिहास की हमने अवस्थाओं को देखा, इतिहास की आर्थिक की व्याख्या संबंधी जो सिद्धांत है उसके निष्कर्ष देखे, उसके पश्चात इतिहास का जो आर्थिक व्याख्या का जो सिद्धांत है कार्ल मार्क्स का, उसमें कौन सी कमियाँ हैं, उसकी आलोचना के कौन से बिंदु हैं, उन बिंदुओं को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। आलोचकों ने कहा है कि ये एक प्रकार से ऐतिहासिक नियतिवाद है। मार्क्स ने सामाजिक विकास की छह अवस्थाओं के उदय का एक निश्चित क्रम माना है कि पहले आदिम अवस्था आएगी, फिर दास आएगी, पूंजीवादी अवस्था आएगी, फिर एक सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद स्थापित होगा, साम्यवादी अवस्था आएगी। तो ये एक प्रकार से एक उन्होंने एक निश्चित क्रम बतलाया है। उनका मानना है कि सामाजिक विकास के क्रम और प्रक्रिया में किसी प्रकार के बदलाव की न तो अतीत में गुंजाइश थी और न ही भविष्य में कोई गुंजाइश है। यानी एक इसका निश्चित क्रम है जिसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव है वो संभव नहीं है। इस प्रकार कार्ल मार्क्स ने इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या के द्वारा मानव और उसके समाज की एक निश्चित नियति मानी है और सामाजिक विकास के संबंध में मानव की स्वतंत्र इच्छा का विरोध किया है। वस्तुतः उनके अनुयायियों ने उसकी भविष्यवाणी को अंधविश्वास जैसी भावना के साथ स्वीकार भी किया। आलोचकों का मानना है कि कार्ल मार्क्स की इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या में ऐतिहासिक नियतिवाद का दोष है वो पाया जाता है। दूसरी जो आलोचना का बिंदु है वो परिवर्तन के कारक की व्याख्या नहीं की है। कार्ल मार्क्स ये तो बतलाते हैं कि जब किसी समाज में प्रचलित उत्पादन के साधनों व तकनीक में परिवर्तन होता है तो उस समाज की अवस्था में भी बदलाव आता है या परिवर्तन आता है, लेकिन यह बताने में पूर्णतः असफल रहे हैं कि स्वयं उत्पादन के साधन व तकनीक में क्यों परिवर्तन होते हैं। ये कार्ल मार्क्स ने बताने का इसमें प्रयास नहीं किया है। अगला ये है कि विकास का कारण केवल आर्थिक तत्व नहीं है। कार्ल मार्क्स ने केवल आर्थिक तत्व को ही विकास का कारण माना है। मार्क्स ने सामाजिक विकास में केवल आर्थिक तत्व के महत्व को ही स्वीकार किया है, लेकिन आलोचकों का मानना है कि सामाजिक विकास में आर्थिक तत्व के अलावा अन्य अनेक तत्व ऐसे हैं जैसे शक्ति की कामना, पारस्परिक प्रतियोगिता, धर्म और नैतिकता संबंधी विश्वास आदि। ये निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता कि कब किस तत्व का अधिक महत्व होगा।
अगली जो आलोचना है वो ये है कि ऐतिहासिक तथ्यों की दृष्टि से सीमित महत्व है। मार्क्स ने जिस आदिम साम्यवादी अवस्था का उल्लेख किया है वह एक प्रकार से अनैतिहासिक है। उसने दास अवस्था, सामंती अवस्था का जो विवरण दिया है वो केवल पश्चिमी यूरोप के इतिहास से मेल खाता है। इस प्रकार की दास अवस्था और सामंती अवस्था पूर्वी यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका महाद्वीप, एशिया, अफ्रीका के इतिहास से मेल नहीं खाती। आलोचकों का मानना है कि मात्र पश्चिमी यूरोप के इतिहास के अध्ययन के आधार पर संपूर्ण मानव जाति के इतिहास की व्याख्या करना मार्क्स की गंभीर भूल है। तो आलोच आलोचक ये भी मानते हैं कि केवल पश्चिमी यूरोप के इतिहास के अध्ययन के आधार पर हम संपूर्ण समाज या मानव जाति के इतिहास की व्याख्या करें तो वो एक प्रकार से उचित नहीं है। विकास में मानव चेतना की आधारभूत भूमिका है। कार्ल मार्क्स ने मानव चेतना के स्वतंत्र अस्तित्व को स्वीकार नहीं किया। उनका मानना है कि स्वयं चेतना पदार्थ से उत्पन्न हुई है और मानव चेतना अपने युग की आर्थिक परिस्थितियों से नियंत्रित होती है। लेकिन आलोचकों का ये मानना है कि स्वयं मानव चेतना समाज के आर्थिक ढांचे का निर्माण करती है। वस्तुतः मानव चेतना किसी समाज के नैतिक व धार्मिक ढांचे को बनाती है और फिर इस ढांचे के अनुसार उस समाज का आर्थिक ढांचा वो विकसित होता है। प्रसिद्ध जो समाजशास्त्री हैं मैकाइवर, उनका कहना है कि किसी समाज का आर्थिक ढांचा उस समाज के नैतिक व धार्मिक ढांचे के अनुसार विकसित होता है। तो ये आलोचना का पांचवा बिंदु था। छठा बिंदु ये है कि इतिहास में संयोग के तत्व की कार्ल मार्क्स ने उपेक्षा की है। मार्क्स ने अपने इतिहास दर्शन में न केवल मानव चेतना के तत्व की उपेक्षा की है, इसके साथ साथ उन्होंने संयोग का जो तत्व है उसकी भी अपेक्षा उपेक्षा की है। आलोचकों का ये मानना है कि कई बार इतिहास में जो गंभीर और प्रभावशाली परिवर्तन आते हैं उनके पीछे संयोग का जो तत्व है वो क्रियाशील दिख पड़ता है। उदाहरण के लिए यदि जर्मनी की सरकार ने लेनिन को रूस जाने की इजाज़त नहीं दी होती तो रूस की क्रांति का रूप कुछ दूसरा होता। तो आलोचकों का ये कहना है कि इतिहास में कार्ल मार्क्स ने मानव चेतना के साथ साथ संयोग तत्व की उपेक्षा की है, बल्कि कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जो संयोगवश पैदा हो, हो जाती हैं, उत्पन्न हो जाती हैं, तो संयोग तत्व की कार्ल मार्क्स द्वारा उपेक्षा करना भी आलोचना का एक बिंदु है। इतिहास का पूर्ण व सूक्ष्म निर्धारण संभव नहीं। कार्ल मार्क्स ने संपूर्ण मानव इतिहास को उसकी संपूर्णता और सूक्ष्मता के साथ प्रकट करने की कोशिश की। उन्होंने इतिहास के आदि, मध्य और अंत को प्रकट किया। उसने अपने दर्शन के अति उत्साह में इतिहास की भविष्य की अवस्थाओं का न केवल पूर्वानुमान लगाया, अपितु उन्होंने इसके आगमन को अवश्यंभावी बताया। आलोचकों का मानना है कि इतिहास की गति को दर्शन के किसी ढांचे में जकड़ा जाना अनुचित है। कार्ल फेडरल ने कहा है कि इतिहास एक शाश्वत गति से बहने वाली धारा है, इसके आरंभ और अंत को कोई नहीं जानता है। तो कहने का अर्थ यह है कि इतिहास का पूर्ण व सूक्ष्म निर्धारण करना संभव नहीं है।
दूसरी आलोचनाएँ भी हैं, जैसे उत्पादन के उपादान और राजनीतिक प्रणाली में सुनिश्चित संबंध नहीं है। इतिहास साम्यवादी अवस्था पर नहीं रुक सकता, समाजवादी अवस्था का पतन। तो ये कुल मिलाकर की जो आर्थिक व्याख्या संबंधी जो सिद्धांत है, उसकी कुछ कमियाँ या आलोचनाएँ हैं। अब यदि बात करें निष्कर्ष की तो यद्यपि मार्क्स के जो इतिहास का जो दर्शन है, उसके निष्कर्षों की अधिक आलोचना की गई है, लेकिन फिर भी कार्ल मार्क्स का इतिहास की आर्थिक व्याख्या का जो सिद्धांत है, उसका अपना योगदान है। उन्होंने सर्वप्रथम इतिहास के विकास में आर्थिक तत्व की भूमिका है, उसको तर्कपूर्ण ढंग से प्रस्तुत किया है। कार्ल मार्क्स के बाद ही इतिहास के क्रमबद्ध एवं वैज्ञानिक अध्ययन की परंपरा शुरू हुई। भले ही हम मार्क्स द्वारा प्रस्तुत की गई इतिहास की व्याख्या से पूर्णतया सहमत नहीं हैं, लेकिन उसके इस मत से इनकार नहीं किया जा सकता कि इतिहास किसी दैवीय इच्छा की अभिव्यक्ति नहीं है। आज यह स्वीकार किया जाने लगा है कि संपूर्ण जो इतिहास है, उसकी मुख्य धारा में एक क्रमबद्धता अवश्य है और इसलिए सामाजिक विकास के नियम भी अवश्य हैं, चाहे ये नियम कार्ल मार्क्स द्वारा बनाए गए हों या कार्ल मार्क्स द्वारा बनाए गए नियमों से भिन्न हों। मार्क्स द्वारा प्रस्तुत इस विचार के सामाजिक जीवन के अध्ययन की धर्म प्रधान एवं मध्ययुगीन अध्ययन प्रणाली का पूर्ण अंत कर दिया है और समाजशास्त्रों को एक नया आयाम और गति प्रदान की है। केरू हंट ने इस संबंध में कहा है कि समाजशास्त्र के सभी आधुनिक लेखक मार्क्स के प्रति ऋणी हैं, चाहे वे इसे स्वीकार नहीं करें। चिंतन के क्षेत्र में प्राक मार्क्सवादी सामाजिक सिद्धांत की ओर पुनः वापसी है, वो अकल्पनीय है। तो इस प्रकार कार्ल मार्क्स का जो इतिहास की जो आर्थिक व्याख्या है या भौतिक जो व्याख्या कमियाँ होने के बावजूद भी अपना महत्व है। आगे की वीडियो जो है उनमें हम अतिरिक्त मूल्य और वर्ग संघर्ष के सिद्धांत के बारे में डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।